पीएम किसान सम्मान निधि योजना से संबंधित तीन बड़ी अपडेट आ रही है और तीनों अपडेट के बारे में आपको जरूर जानना चाहिए। तो चलिए बात करते हैं तीनों अपडेट के बारे में। पहली अपडेट वेबसाइट से संबंधित है, वेबसाइट को, पोर्टल को अपडेट किया गया है, उसके बारे में बात करेंगे। दूसरी अपडेट पीएम किसान सम्मान निधि योजना की राशि बढ़ने को लेकर है। इसी के साथ सोलहवीं किस्त या फिर जिनकी बकाया किस्त है, अब प्रोसेस नहीं हुआ है, उनके बारे में है। और तीसरी अपडेट सत्रहवीं किस्त को लेकर है। तो चलिए तीनों अपडेट के बारे में बात करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं वेबसाइट की, जो पोर्टल पर अपडेट आई है। हाल ही में अगर आप पीएम किसान सम्मान निधि योजना का पोर्टल ओपन करेंगे तो वहां पर आप किसी भी ऑप्शन का यूज नहीं कर पाएंगे। जैसे अगर आप न्यू फॉर्म भरने के लिए इस ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो ऑटोमेटिक पेज ऊपर की तरफ स्क्रॉल होता है और कुछ यहाँ पर दिखाई नहीं देता, यानी आगे वाली स्क्रीन नहीं आती है, फॉर्म आप नहीं भर सकते। तो जब आप यहाँ पर इस पोर्टल पर आते हैं तो आपके सामने एक नोटिफिकेशन आता है। तो इस नोटिफिकेशन में क्या लिखा है चलिए पहले वो समझ लीजिए। अब यहाँ पर जो नोटिफिकेशन शो हो रहा है उसके पहले पॉइंट में लिखा गया है फ्रॉम सत्ताईस मार्च दो हज़ार चौबीस टू तीस मार्च दो हज़ार चौबीस तक only KYC service will be available, KYC service available रहेगी, सिर्फ आप केवाईसी कर पाएंगे। इसी के साथ आप सबको पता होना चाहिए, अगर किसी की सोलहवीं किस्त नहीं आई है तो उसको इकतीस मार्च तक का टाइम दिया गया है। इकतीस मार्च तक वो केवाईसी करके अपनी जो बची हुई किस्तें हैं, पिछली बकाया किस्तें हैं, वो ले सकते हैं। और यहाँ पर यह भी सुनने को मिल रहा है कि अप्रैल माह में ही जिनकी बकाया किस्तें हैं वो सभी किस्तें दे दी जाएगी ताकि सरकार को इसमें फायदा हो। इसी के साथ आगे लिखा गया reports will be available view mode only, view mode में रिपोर्ट्स अवेलेबल रहेगी। इसी के साथ आगे लिखा गया है फ्रॉम इकतीस मार्च दो हज़ार चौबीस टू तीन अप्रैल दो हज़ार चौबीस all service on portal will be unavailable, यानी जो इकतीस मार्च से लेकर तीन अप्रैल तक सभी सर्विसें बंद रहेगी, यानी आप केवाईसी जो आप तीस मार्च तक कर सकते हैं वो भी आगे नहीं कर सकेंगे इन तीन चार दिनों में, यानी इकतीस तारीख से लेकर तीन अप्रैल तक केवाईसी या फिर कुछ भी पोर्टल पर अवेलेबल नहीं रहेगा, पोर्टल बिल्कुल भी नहीं चलेगा। अब अगले पॉइंट में लिखा गया है कि चार तारीख के बाद पोर्टल की सभी सर्विसें सही तरीके से काम करेगी और आप सभी सर्विसों का उपयोग कर पाएंगे। तो अभी अगर आप फॉर्म नहीं भर पा रहे हैं, फॉर्म में करेक्शन नहीं कर पा रहे हैं, कुछ भी नहीं कर पा रहे हैं, तो इसका कारण ये है कि अभी सर्विसों को टेम्परेरी बेस पर बंद किया गया है, अभी सिर्फ केवाईसी सर्विस ही चल रही है। दूसरी अपडेट की बात करें तो यहाँ पर मैं आपको बता चुका हूं कि इकतीस मार्च लास्ट डेट यहाँ पर निर्धारित की गई है, उससे पहले पहले आप केवाईसी कर लीजिए, क्योंकि एक दो दिनों का ही आपके पास टाइम है। अगर आपके पीएम किसान सम्मान निधि योजना की केवाईसी नहीं हुई है और अगर आप बकाया किस्त लेना चाहते हैं तो आपके पास ये आखिरी मौका है। इसी के साथ इससे जुड़ी एक और अपडेट सामने आ रही है। अगर आप राजस्थान में रहते हो तो आप सबको पता होगा राजस्थान में पीएम किसान सम्मान निधि योजना की राशि बढ़ा दी गई है। जहां बाकी स्टेट में छह हजार रुपये मिल रहे हैं, हमें अब आठ हजार रुपये मिलेंगे। तो जिन लोगों को आठ हजार रुपये लेने हैं उनके लिए भी आखिरी मौका है, उनको ये इकतीस मार्च यानी तीस मार्च तक केवाईसी करवानी होगी। इसी के साथ अगली अपडेट की बात करें तो यहाँ पर अपडेट ये मिल रही है कि जो सत्रहवीं किस्त है वो अप्रैल माह में मिल सकती है, क्योंकि चुनाव नज़दीक है और चुनाव में सरकार को अच्छा फीडबैक चाहिए। और जहाँ राजस्थान में आठ हज़ार रुपये की घोषणा हो चुकी है तो अब तक हमें चार महीनों के अंतराल में तीन किस्तें मिलती थी।
क्योंकि 2000, 2000, 2000 इस तरह से हमें चार महीने चार चार महीनों के अंतराल में ये तीनों किस्तें मिलती थी। तो अब अगर हमें चार किस्तें मिलती है, क्योंकि आठ हज़ार से आठ हज़ार के हिसाब से चार किस्तें हो जाती है, तो अप्रैल माह में किस्त मिलने की पूरी संभावना बनती है। इसी के साथ अगर आप ये ऑफिशियली चेक करना चाहते हैं कि ये किस्त कब मिलेगी या फिर कोई ऑफिशियली डेट आती है तो वो कहाँ पर आती है, तो आप पीएम किसान सम्मान निधि योजना की ऑफिशियल वेबसाइट पर जाते हैं तो वहाँ पर क्लियरली मेंशन होता है। जैसे सोलहवीं किस्त आई थी तो यहाँ पर उसके लिए डेट मेंशन है, तो इसी तरह से सत्रहवीं किस्त के लिए भी यहाँ पर डेट मेंशन होगी। जब आप यहाँ पर चेक करते रहेंगे तो आपको पता चल जाएगा कि आखिर किस डेट को हमारे खाते में पीएम किसान सम्मान निधि योजना की सत्रहवीं किस्त ट्रांसफर होने वाली है। लेकिन अप्रैल महीने में हमें ये किस्त नहीं मिलती है तो फिर पक्का हो जाता है कि चुनाव के बाद ही जून माह में चार महीने के अंतराल के बाद ही हमें ये किस्त मिलेगी। जून माह की बात करें तो पंद्रह तारीख से पहले पहले ये किस्त जारी कर दी जाएगी। जून माह में जो भी सरकारी जो बड़ा इवेंट होगा, जहां तक आपको पता चल रहा है, उसी इवेंट में हमें ये किस्त हमारे खाते में ट्रांसफर की जा सकती है। और डेट जैसा कि मैं आपको बता चुका हूं, आपको पता चल जाएगी। ऑफिशियली डेट ये रहेगी कि इस डेट को आपके खाते में ये पैसे जमा होंगे। I hope आप सब समझ गए होंगे। बाकी एफडीओ प्रोसेस जिन लोगों का नहीं हुआ है पिछली किस्तों का, तो उनका एक कारण यहाँ पर केवाईसी भी हो सकता है। तो यहाँ पर अभी आपके पास एक दो दिन का टाइम है। बाकी अगर आपकी तीनों डिटेल सही है, ज़मीन वेरिफिकेशन सही है, आपका बैंक खाता सही है, आपने केवाईसी भी करवा रखी है, उसके बाद भी अगर आपका एफटीओ प्रोसेस नहीं हो रहा है, फंड ट्रांसफर ऑनलाइन नहीं हो रहा है, तो उसका क्या समाधान है, उसको लेकर एक कंप्लीट डिटेल में video लेकर आने वाले हैं। तो चैनल के साथ जुड़े रहें, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, video को लाइक जरूर करिए, अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा share करिए ताकि उन्हें भी हर अपडेट के बारे में पता चले। इसके अलावा अगर आपके मन में कोई भी सवाल या सुझाव है, आप कुछ भी जानना चाहते हैं, बताना चाहते हैं, पीएम किसान सम्मान निधि योजना के फॉर्म में आपको कोई भी दिक्कत आ रही है तो आप बेझिझक comment सेक्शन में लिखिए, हम उस पर जरूर बात करेंगे। इसके अलावा चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए ताकि आपको हर अपडेट, हर जानकारी सबसे पहले मिले। चलिए मिलते हैं अगले video में किसी नई अपडेट के साथ।